गूड बार्णिंग आज आप लों को फिजिक्स सेकेंड शेप्टर में एक बहुत ही इंपार्टन टापिक है जो नीट चेही में और किसी बोर्ड इग्याम में हमें सब पूछा जाता है कामन पोटेंशियल एन एनर्जी लास कामन पोटेंशियल एन एनर्जी लास दो कंड़क्टर हैं उन कंड़क्टर को यह दि हम कनेट कर दें तो कनेट कर देने से चार्ज का जो है वो फ्लो होगा और जो चार्ज का फ्लो होगा वो हायर पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की त पोटेंशियल मान लिए अलग-अलग है और उसको एक बाइर से कनेट कर देंगे तो बाइर से जब कनेट कर देंगे तो चार्ज का फ्लो हाई उनकी टोटल एनर्जी कितनी होगी अब दोनों कंड़क्टर को जब हम एक दूसरे से कनेक्ट कर देंगे बाहर से तब उनकी टोटल एनर्जी कितनी होगी अब कनेक्शन के पहले वादी एनर्जी में कनेक्शन के बाद वादी एनर्जी को माइनस कर देंगे connection के पहले की total energy में connection के बाद की total energy को minus कर देंगे तो आज आएगा energy loss ठीक है तो आज का जो मेरा topic है वो है common potential and energy loss ठीक है ना common potential and energy loss ठीक है तो पहले common potential होता क्या है common potential तो लिखिए देखिए when two charged conductor are connected to each other then charge flows from higher potential to lower potential charge flow from higher potential to lower low potential and after some time their potential becomes equal that potential is called that potential is called common potential is called common potential potential की और और यह दिका है दिए जाए higher lower potential है नहीं ते इसका मतलब पहले से equal है तब common potential वही है ना charge का flow high से low होता है the high low potential नहीं है तो charge का flow होगा ही नहीं यह वैसे जैसे liquid का flow high level से lower level की और होता है ठीक है ना यह अब हम क्या करते है देखिएगा एक conductor ले ले लेते है ए अदूसरा conductor ले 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 लेते है बी ठीक है इसके capacity को ले ले लेते है c1 इसकी capacity को ले ले लेते है c2 इसको हमने दिया charge q1 तो potential हुआ भी बन और इसके charge q2 दिया तो potential हुआ भी टू सब समझ रहे है एक साथ भीड हो जाई दिया ना खुदों कहां से आ गया यह भी दो conductor है इनका capacity c1 c2 है ठीक है ना एक को हमने q1 charge दिया तो उसका potential हुआ भी बन अब बी को q2 charge दिया तो उसका potential क्या है b2 यह है before connection अब क्या करते हैं यह c1 c2 अभी भी q1 q2 अभी भी potential सेम हो गया after connection after connection ठीक है यह तो यह क्या किया हमने दो conductor लिया है a और b उनका capacity है c1 और c2 charge दिया है q1 q2 जिसकी वजह से potential क्या है b1 b2 जब इन दोनों को हम क्या कर देते हैं connect कर देते हैं तो 4 जो है high potential से low potential की तरफ जा करके दोनों का potential क्या कर देता है सेम कर देता है और वो सुम potential क्या है भी है ठीक है इस भी कि हमको आपकार मुला लाना है ठीक है ना तो देखिए क्या करना होगा Let A and B are two conductor of capacities C1 and C2 when Q1 and Q2 charge, charge is given to the conductor. When Q1 and Q2 charge given to the conductor, then their potential are V1 and V2. Therefore, total charge Q equal to Q1 plus Q2. अब Q1, Q equal to होता है, C2 होता है, Q1 equal to C1 V1. Q equal to C2 होता है, Q1 equal to C1 V1. तो यहाँ हो गया C1 V1, यहाँ हो गया C2 V2 Q equal to and total capacity. तो C equal to C1 plus C2. ठीक है, यह हो गया charge और यह हो गया capacity. हमको लाना है common potential. क्या लाना है? common potential. क्या कहेंगे? जब हम दोनों conductor को क्या करते हैं? connect कर देते हैं. दोनों conductor को जब connect कर देंगे, तो उनका जो potential है, वो common हो जाएगा. और उस common potential को हम consider कर लेंगे भी. ठीक है? आगे लिखते है, if है. if common potential is V, if common potential V, after connection, if common potential is V, after connection, then V equal to Q upon C. तब V equal to Q के बदले, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2. ये है common potential का फार्मूला. ये किसका फार्मूला है? common potential का. ठीक है ना? common potential के ये फार्मूला मिल गया. common potential आ गया. अब energy last का फार्मूला कैसे लाएगे, उसको सुनिए. हमने ये कहा, कि जब ये connection में नहीं है, ये बिफोर connection. क्या? बिफोर connection. तो इसकी energy ला लें और इसकी energy ला लें, फिर दोनों का total कर दें, तो बिफोर connection total energy मिल जाएगी. ठीक है? बिफोर connection, एक ही energy, बी के energy, total energy. फिर क्या करेंगे? आप्टर connection, एक ही energy, बी के energy, फिर total energy. फिर बिफोर connection में आप्टर connection वाली energy को माइनिस कर देंगे, तो energy last हो जाएगा, energy last का फार्मॉला मिल जाएगा. ठीक है ना? ये, यही करना है. ठीक है? तो energy last. एनर्जी last के लिए देखिए क्या क्या करना पड़ रहा है. एनर्जी last. तो पहले हम क्या करेंगे? बिफोर connection, बिफोर connection, energy of conductor A, half C1 V1 square. energy of conductor A, तो half C1 V1 square. और energy of conductor B, तो half C2 V2 square. therefore total energy. half C1 V1 square, प्लस half C2 V2 square. तो half common कर लिया, तो ये C1 V1 square, प्लस C to V to square यह आपका हो गया U1 की value. फिर क्या करते हैं? After connection, after connection तो energy of conductor यह निकालेंगे. क्या अंतर पड़ेगा? अभी दोनों का potential क्या है? V1, V2. याद करो, before connection दोनों का potential क्या है? V1, V2. अजब connection कर देंगे तो potential दोनों का same हो जाएगा. तो V1, V2 न लिखकर दोनों में भी लिखना होगा. क्या before connection potential में V1, V2 लिखा है? अजब after connection कर देंगे तो potential V1, V2 के बदले same potential भी हो जाएगा. तो after connection energy of conductor A, तो half C1, V2. और energy of conductor B, तो half C2, V2. therefore total energy, total energy after connection. तो U2 equal to half C1, V2 plus half C2, V2. अभी तो क्या है? common potential है. है ना? V2 को बाहर कर लेती है. देखिएगा. तो U2 equal to हो जाएगा. हाब V2, अज़े C1 plus C2. ये. V2 common लेए C1 plus C2. V2 क्या है? common potential है. तो common potential का formula मिल चुका है. C1, V1 plus C2, V2 upon C1 plus C2 का whole square. अज़े C1 plus C2. क्या किया हमने? V2 common लिया. अज़े V जो है, वो common potential है. क्या है? common potential. तो जो इसके पहले common potential B की value आया है, उसको यहाँ पर हमने रख दिया. अब ये एक्ठो C1 plus C2 से ये कैंसिल हो जाएगा. ध्यान देना. 1 upon 2, C1, V1 plus C2, V2 upon. इसका square से ये कैंसिल हो जाएगा. तो क्या लिख दिया जाए है? सीवान प्लस C2. ये एक्ठो इससे कट जाएगा. ये whole square है. तो उपर कभी है, नीचे कभी है. तो नीचे सी square कट जाएगा. इससे तो एक्ठो बचा. औहीजे square रहेगा ही. क्या कहा हमने यह होल स्कॉार है इसका मतलब इसका भी स्कॉार है इसका भी स्कॉार है तो इसका स्कॉार यह लिख दिया इसका स्कॉार कहा गया इसका स्कॉार इठ्थो से कट गया ठीक है तो यह है अनर्जी आपनर कनेक्सन यह है अनर्जी विफोर कनेक्सन इस वाली इनर्जी में इस वाली को माइनस कर दिया जाए तो इनर्जी का लास होगा जो इनर्जी का लास होगा वो हीट फार्म में होगा किसमें? हीट फार्म में जब हीट फार्म में होगा तो ये भी कह सकते हैं कि जो इनर्जी का लास हुआ है वो लास नहीं दूसरे रूप में चेंज आए हो गया है ना इनर्जी लास इसमें इसको माइनस करना है देखना अब माइनस कैसे करेंगे तो इनर्जी लास डेल्टा यू इकॉल टू यूबन माइनस यूटू हाप C1 v1 स्क्वाइर प्लस C2 v2 स्क्वाइर माइनस हाप ये C1 v1 प्लस C2 v2 का होल स्क्वाइर अपान C1 mais C2 यहां देखिए 1 upon 2 हम कामन कर देते बाहर तो यहां क्या बचा C1 v1 स्क्वाइर C2 v2 स्क्वाइर माइनस इसमे C1 V1 प्लस C2 V2 का whole square upon C1 प्लस C2 अब इसका LCM ले ले लेते हैं इस वन करके इसका LCM यही आएगा देखना यहां भी कुछ लोगों को दिक्का चली जाती है इसका LCM लिया तो इसका LCM यही C1 प्लस C2 आया C1 प्लस C1 प्लस C2 में 1 से डिबाइड करें है तो यही आएगा और यही आएगा तो इसका LCM करेंगे कुछ बच्चों को यहां भी दिक्कत आती है अच्छे से देखना C1 प्लस C2 का LCM करेंगे तो पहले C1 का LCM दोनों में तो C1 का C1 से तो C1 स्क्वार भीवन स्क्वार फिर C1 का LCM तो C1 C2 V2 स्क्वार फिर C2 का इस से तो C1 C2 V1 स्क्वार फिर C2 का इस से तो C2 स्क्वार भीटू स्क्वार यह रहा यानि इसका इसके साथ मर्टिप्लाई हुआ है इसका इसके साथ इंटू किया है और यह प्लस B का होल स्क्वार तो यह C1 स्क्वार भीवन स्क्वार C2 square V2 square Minus 2 C1 C2 V1 V2 क्या किया A plus B का whole square इसका square इसका square और 2 ये 2 ये दोनो माइनस लगा है बाहर माइनस की बजह से ये plus माइनस ये माइनस प्लस काइंसिल क्या बचा 1 upon 2 C1 C2 इसमें भी है C1 C2 इसमें भी है C1 C2 इसमें भी है तो C1 C2 कामन कर ले और C1 plus C2 तो बचे है अईधर क्या बचा V2 square plus V1 square minus 2 V1 V2 ये लिजिए क्या हुआ C1 C2 हमने कर दिया कामन बचा इसमे V2 square बचा इसमे V1 square बचा इसमे 2 V1 V2 ठीक है इसको लिख सकते है 1 upon 2 C1 C2 upon C1 plus C2 और ये V1 minus V2 का whole square चाहे V1 minus V2 का whole square चाहे V2 minus V1 ठीक है ना तो ये है energy loss इसी को ये energy जो loss होती है heat form में होती है किस form में? heat form में heat form तो ये जो इसी को अच इक्वल टू लिख सकते हो ये जो energy का last होता है heat, light, sound में होता है तो heat form में कहेंगे तो ये अच इक्वल टू कह सकते हो मिन्स ये हुआ कि जब दो कंड़क्टर को हम कनेक्ट करेंगे तो दो कंड़क्टर को कनेक्ट करने पर देखो दो कंड़क्टर है उनको जब कनेक्ट किया गया तो जो energy का last हुआ वो heat form में होगा तो ये heat का फार्मला बन गया जब दो लोगक्टर का potential पहले से ही same होता दो कंड़क्टर होते उन दोनों कंड़क्टर का potential पहले से same होता और same होता उनको एक बायर से connect कर देते तो charge का flow नहीं होता और जब charge का flow नहीं होता तो energy का last नहीं होता कभी आप से question कर दिया जाएगा कि दो कंड़क्टर को कनेक्ट करने पर इनरजी का लास कब नहीं होगा तो इनरजी का लास तब नहीं होगा जब दोनों का पोटेंशल पहले से ही सेम हो ठीक है अब इनरजी का लास इसलिए हो रहा है कहे तो कहीं इनरजी कम तो नहीं हो रही है तो एनर्जी कम हो रही तो लास और अनर्जी बढ़ रही तो गेल पर यहां पर यह डेल्टा यू जो है पहले वाले में बाद को खटाया गया है तो यह प्लसाई में आएगा होली स्कुआयर है तो पहले वाली एनर्जी में बाद वाली एनर्जी को खटाया जाए अब वो पा यहां हमने पहली इनरजी में से बाद वाली इनरजी को माइनस किया है तो जो पाईलू आएगग वो पास्टीू आएगगा क्योंकि यहां Holy Sauce लगा है इसका मतलब यह इनरजी का लास हुआ अब इनरजी का लास होने का मतलब होता है कि एनरजी एक दूसरे फार में चेंज हो गई अब वो एनरजी हीट फार में चेंज हो गई ठीक है ना ता इससे जो क्वेश्चन बनते हैं सभी स्टेट बोर्ड, सीबी अस्टी बोर्ड और नीट जेई में इससे निमेरिकल क्वेश्चन आब लोगों से पूछे जाएंगे ठीक है ना ध्यान लखना, थैंक यू